हेलो व्यूअर्स, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel quality coaching online classes में। ये वीडियो जो है age related problems है, इसमें हम वैरायटीज़ ऑफ क्वेश्चंस आपको सॉल्व कराएंगे। यह एक प्रैक्टिस सेशन है और डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस आपको मैं सॉल्व कराऊंगा और प्रैक्टिस कराऊंगा। Question है बच्चों, Ramesh is 2 year older than Rohit, who is twice as old as Sita. If the total age of Ramesh, Rohit and Sita be a 27, then how old Rohit? तो जब ऐसे क्वेश्चंस नाम के आते हैं तो पहले आपको क्या करना चाहिए, उनके नाम शॉर्ट फॉर्म में लिख लेने चाहिए, है ना। शॉर्ट फॉर्म में उनके नाम आपको लिख लेने चाहिए। ओके, अब देखते हैं किसका रिलेशन किससे है। <coughs> बोला Ramesh is 2 year older than Rohit, who is twice as old as Sita. तो शुरुआत कहाँ से हुआ है, सीता से। तो सीता के एज को मैंने क्या मान लिया, एक्स मान लिया। अगर सीता का एज क्या है, एक्स है, तो Rohit who is twice as old as Sita, Rohit क्या है, इसका ट्वाइस है। ओके, किसका, सीता के एज के ट्वाइस रोहित है। Ramesh is 2 year older than Rohit, और रमेश जो है वो क्या है, 2 ईयर ओल्डर देन रोहित है। यानी अगर रमेश का एज टू एक्स है तो रोहित का 2 ईयर एक्स्ट्रा ऐड कर दो। क्लियर है? तो इस तरीके से इस Question को हम सॉल्व करते हैं। और सबका सम कितना दिया है, 27 दिया है। तो कुछ नहीं करना है, बस सबका एज का सम कर देना है। ओके है, इज इक्वल्स टू 27। अब simply two x two x four x four x x five x plus two is equals to 27, therefore five x is equals to 27 minus two, therefore x is equals to less हो गया तो 25 आया, divide by five is equals to five. X बराबर 5 आया है। अगर x बराबर 5 आया है बच्चों तो मैं कह सकता हूँ सीता का उम्र कितना है, 5 ईयर। लेकिन सीता का तो पूछा नहीं है, पूछा किसका है, रोहित का पूछा है। तो रोहित का कितना हो जाएगा, two into five is equals to ten year. यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। यही क्या होगा, आंसर होगा। अगर रम, आ, आपका रमेश का निकालना होता तो यहाँ पे 5 पुट कर देता, फाइव टू जा टेन, टेन टू ट्वेल्व ईयर्स हो जाता। ओके, आइए नेक्स्ट Question करते हैं। नेक्स्ट Question है बच्चों, Shikha grandfather was 8 times older to her 16 year ago. He would be a 3 times as her age 8 year from now. 8 year ago what was the ratio of the Shikha age to that of her grandfather? तो 8 ईयर एगो क्या रेशियो था दोनों के बीच में, है ना। 8 ईयर एगो का रेशियो पूछा है, तो इसमें पहली चीज आप क्या कर लो, इसमें तीन चीजें हैं बच्चों, है ना। क्या है, प्रेजेंट के बारे में पूछ रहा है, फ्यूचर के बारे में भी दिया हुआ है और पास्ट के बारे में भी दिया हुआ है। ओके है, अब एक बात समझना, बोला है एट ईयर एगो, तो eight year ago what was the ratio of the Shikha, यानी कि पास्ट का रेशियो ही निकालना है, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, बड़ा आराम से करते हैं। पहले प्रेजेंट एक्स ले लो, ठीक है, प्रेजेंट जो है एक्स मान लो, किसका एज, शिखा का एज एक्स मान लो, ठीक है। अब आ गए ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर हो गए। तो अब जरा ध्यान दीजिएगा कि अगर ये प्रेजेंट एज शिखा का एक्स आपने मान लिया है तो क्या बोल रहा है, eight times older to her sixteen year ago. जो ग्रैंडफादर है वह एट टाइम्स, लेकिन कब, सोलह साल पहले। तो सोलह साल पहले शिखा का एज क्या हो जाएगा बच्चों, एक्स माइनस सिक्सटीन। तो एक्स माइनस सिक्सटीन इनका हो गया, तो ग्रैंडफादर वाज एट टाइम्स, तो एट टाइम्स क्या हो जाएगा, एट एक्स माइनस सिक्सटीन। ये आ गया पास्ट का रिलेशनशिप। ओके, अब आते हैं फ्यूचर में। फ्यूचर में क्या है बच्चों, he would be a three times of her age eight year from now, आज से आठ साल बाद। तो आज से आठ साल बाद पहले शिखा का उम्र क्या हो जाएगा, एक्स प्लस एट हो जाएगा। तो जब शिखा का एक्स प्लस एट है तो इनका थ्री टाइम्स दिया हुआ है, three times of x plus eight है ना। आज से आठ साल बाद शिखा की उम्र के तीन गुने हो जाएंगे। ओके है, अब दोनों का रिलेशनशिप निकाल देते हैं। रिलेशनशिप क्या है भाई, eight x minus sixteen is equals to three x plus eight, ठीक है। क्या ये दोनों बराबर है? ये दोनों बराबर नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो है पास्ट का है, ये सोलह साल पहले का दिया हुआ है, है ना। और ये जो है वो क्या है, एट ईयर्स है ना, एट ईयर्स ही था ना, एट ईयर्स का है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक ट्रेवल करने में, फ्यूचर से इस रिलेशनशिप तक आने में कितना लगेगा, eight plus twenty sixteen is equals to twenty four. क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फोर ईयर्स हो जाएंगे, ठीक है ना। क्योंकि ये फ्यूचर का है एज और ये ट्वेंटी फोर ईयर पहले का है, दोनों को बराबर करना होगा। तो फ्यूचर में से अगर ट्वेंटी फोर ईयर मैं लेस करता हूँ तो दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। अब ब्रैकेट खोल लेते हैं, एट एक्स माइनस आठ चार चार बारह एक सौ अट्ठाईस थ्री एक्स और twenty four minus twenty four, twenty four से ट्वेंटी फोर कैंसिल हो गया। फिर ये इधर आया eight x minus three x, ये उस साइड गया तो वन ट्वेंटी एट हो गया, five x is equals to one twenty eight, therefore x is equals to one twenty eight upon five. ये अब x बराबर आ गया one twenty eight upon five. तो अब जरा Question दोबारा पढ़ो, eight year ago what was the ratio of the Shikha age to that of her grandfather, ठीक है। तो एट ईयर एगो का पूछ रहा है, आपने सिक्सटीन ईयर एगो का यहाँ फाइंड किया, तो एट ईयर एगो क्या होगा, सिंपल सा है कि पास्ट वाला जो है सोलह साल पहले का है, तो सोलह साल में अगर हम एट ईयर ऐड कर दें तो क्या आ जाएगा, एट ईयर एगो का आ जाएगा। या तो हम इसमें से लेस कर दें या इसमें ऐड कर दें। तो जो ऐड वाला कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होगा, इसलिए कि दोनों में सेम एक्टिविटी करना होगा।
तो सिंपल सा है कि शिखा क्या है, शिखा, शिखा का एज जो है वो दिया है एक्स माइनस सिक्सटीन। मैंने क्या किया, एक्स की जगह वैल्यू पुट कर दिया one twenty eight upon five, और ये माइनस सिक्सटीन था ना, तो ये तो सोलह साल पहले का है, अगर हमको आठ साल इधर लेके आना है, आगे लेके जाना है, ठीक है ना, तभी ना कहलाएगा वो बीच का एज। तो इसमें क्या करेंगे, प्लस एट कर लेंगे, तो ये आपका हो गया one twenty eight upon five minus eight is equals to one twenty eight minus forty upon five is equals to twenty eight less हो गया तो कितना बचा आपका फोर एट हो गया, और ये हो गया एट है ना, तो एटी एट अपॉन फाइव हो गया। क्लियर है? तो ये एटी एट अपॉन फाइव शिखा का एज आया, ठीक है। फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन में रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर भाई क्या है, एट एक्स माइनस सिक्सटीन थे, यही थे ना, एट एक्स और माइनस सॉरी यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, आठ अड़तालीस का आठ, अंदर का चार और वन ट्वेंटी एट थे, ये थे, ठीक है। अब इनका एज भी लाना है किसमें, आठ साल एगो, ठीक है ना। तो क्या करेंगे हम इसमें प्लस एट कर देंगे। जैसे ही प्लस एट किया तो क्या हो गया, यहाँ पे पहले तो आप x की वैल्यू पुट कर दीजिए one twenty eight upon five, one twenty eight upon five आपने पुट कर दिया, ये लेस हो गया तो क्या हुआ एक सौ बीस हो गया, चालीस यहाँ पे एलसीएम आप लोगे तो पहले ये मल्टीप्लाई करो, आठ आठ चौसठ चार लगा छः, आठ दूनी सोलह, सोलह छः बाईस का दो, हाथ में लगा दो, आठ दो दस और माइनस एक सौ बीस बटे में पाँच, कितना आया भाई लेस करने के बाद, तो देख लो यार फोर और टू से टू चला गया जीरो और नाइन कितना है नौ सौ चार बटे में पाँच आया, ठीक है। अब आता है रेशियो, क्या आता है रेशियो, रेशियो क्या है, शिखा इज टू ग्रैंडफादर, तो ये अपॉन ही होता है ना, तो हम फ्रैक्शन में है तो क्या करते हैं साइड में लिख लेते हैं, बीच में डिवाइड का साइन, ठीक है, नौ सौ चार बटे में पाँच, ठीक। अब ये जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, eighty eight upon five multiplied by five upon nine hundred four, okay. अब देखो फाइव से फाइव क्या हुआ, कैंसिल हो गया। अब ये कैसे कटेगा, तो देखो पहले कि इलेवन के टेबल से ये कट रहा है कि नहीं, तो एकदम सिंपल सा है, इलेवन एट जा एटी एट, इलेवन एट जा एटी एट, दो बचा तो नहीं कटेगा, एट से देख लो कट रहा है कि नहीं, तो एट वन जा एट, कैरी किया वन, एट वन जा एट और दो कटा तो कट गया एट से, कितना हो गया इलेवन हो गया, और ये हो जाएगा आपका एट वन जा एट, कैरी किया वन टेन, फिर एट वन जा एट, कैरी किया टू, आठ हज़ार चौबीस, तो क्या हो गया eleven is to one one three. Lengthy है बट सॉल्व होगा, लेंदी है बट सॉल्व होगा, आंसर आ गया। पढ़ेंगे बहुत ही ध्यान से। Father is aged three times more than his son Ronit. After eight year he would be two and half times of Ronit age. बोल रहा है after eight year, in future की बात कर रहा है, आफ्टर फर्दर एट ईयर, उसके फिर से आठ साल बाद की बात कर रहा है, how many times would he be of a Ronit age. एकदम सिंपल, क्या करना है, present future and again future, ठीक है। अब कौन है, एक है रोनित और दूसरे कौन है, उनके फादर है भाई। सब कुछ किस पर डिपेंड है, रोनित पर डिपेंड है, तो रोनित का प्रेजेंट एज एक्स मान लिया। फादर का क्या है बोल रहा है, तो बोल रहा है father is aged three times more than his son. Son की उम्र से तीन टाइम क्या है, ज्यादा है, थ्री टाइम्स क्या है, ज्यादा है। तो सर की उम्र है एक्स, तो फादर की उम्र क्या हो जाएगी बच्चों, थ्री एक्स हो जाएगी। क्या हो जाएगी, थ्री एक्स। ये बात समझना, इनकी उम्र एक्स है, ये एक्स प्लस थ्री एक्स हो जाएगी। क्यों, क्योंकि फादर की एज जो है बच्चों क्या है, रोनित के एज से तीन टाइम ज्यादा है, तो यानी तीन टाइम मतलब इसका तीन गुना कर लिया, तो यानी क्या हो गया इनका फोर एक्स हो गया। क्या हो गया ये फोर एक्स हो गया। ओके, आगे पढ़ते हैं। एट ईयर क्या बोला, आफ्टर एट ईयर, अब आठ ईयर हमने फ्यूचर में ट्रेवल कर लिया। After eight year he would be two and half times of Ronit age. After eight year पहले रोनित का एज क्या हो गया, एक्स प्लस एट। अब ये बोले two and half, two and half का मतलब क्या होता है बच्चों, वन बाई टू, और ये सॉल्व किया तो फाइव अपॉइंट टू है ना। तो फाइव अपॉइंट टू किसके हैं, फाइव अपॉइंट टू है बच्चों एक्स प्लस एट के हैं, एक्स प्लस एट के फाइव अपॉइंट टू है। अब दोनों को फटाफट सॉल्व कर लेते हैं, तो four x is equals to five upon two x plus eight है। अब जरा ध्यान दीजिए, दोनों बराबर तो है नहीं, बराबर करने के लिए इसमें भी क्या करना होगा, प्लस एट करना होगा, क्योंकि जब प्लस एट करेंगे तो ये प्रेजेंट वाला फ्यूचर में चला जाएगा, तब दोनों फ्यूचर फ्यूचर बराबर हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करते हैं फटाफट, तो क्या हो जाएगा बच्चों, two four x plus eight five x plus eight, यहाँ इक्वल टू का साइन लगेगा। ओके है, अब इसको सॉल्व किया तो क्या हो जाएगा, टू फोर जाए eight x plus sixteen five x plus forty, ये इधर आ गया तो कितना हो जाएगा eight x minus five x, और ये हो गया फोर्टी, और ये सिक्सटीन हो गया तो minus sixteen, therefore three x, और ये लेस हो गया तो कितना हो गया twenty four, therefore x is equals to क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ हम लिख सकते हैं x is equals to twenty four upon three, therefore eight, कितना आ गया एक्स बराबर एट आ गया। अब जरा ध्यान दो, एक्स बराबर एट आ गया तो मुझे ये तो निकालना नहीं है, मुझे कहाँ जाना है, फ्यूचर में जाना है। क्यों, क्योंकि बोला है क्या है कि after further eight year how many times would he be a Ronit age, मतलब इसके भी आठ साल बाद, ठीक है ना, आफ्टर फर्दर एट ईयर, इसके भी आठ साल बाद how times would he be of Ronit age. तो जरा सा ध्यान दीजिएगा, कि इसमें अब करना क्या है, तो यहाँ x था, यहाँ क्या था, x था, तो यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना समय लगेगा बच्चों, 16 इयर्स लगेगा ना, 16 इयर्स रख लिया। तो रोहित, रोनित का एज निकल आया, रोनित का एज क्या होगा, x का 8 और 16, 8 प्लस 16 कितना हो गया, 24। किसका है एज, रोनित। अब आ गया फादर, फादर क्या थे भाई, फोर एक्स थे, फोर एक्स प्लस सिक्सटीन कर दिया, क्यों, आठ साल ये, आठ साल ये, सिक्सटीन, फोर इंटू एक्स कितना है भाई, एक्स है आठ plus sixteen is equal to कितना हो गया, आठ चौके बत्तीस प्लस सोलह, देयर फॉर फोर्टी एट, कितना हो गया, फोर्टी एट ईयर्स। अब दोनों में कंपैरिजन कर लेंगे, कैसे कंपैरिजन होता है, तो ये हो गया फोर्टी एट और डिवाइड बाई ट्वेंटी फोर, यानी क्या हो जाएगा आंसर, टू टाइम्स। क्या हो जाएगा बच्चों, टू टाइम्स। समझ में आया? Question मजेदार था ना, ऐसे ही मजेदार मजेदार Question डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपको मैं सॉल्व कराता रहूंगा। चलिए एक और कर, करते हैं लास्ट Question. Question है बच्चों, A is two year older than B who is twice as old as C. If the total of ages of A, B and C be at 42, then how old is B? तो O, B जो है कितना ओल्ड है। तो मैंने क्या बताया था कि अगर तीन नाम है तो फटाफट तीनों नाम को अलग-अलग लिख लो, रिवीजन है ये, ठीक है। तो ये तीनों नाम क्या है, अलग-अलग मैंने लिख लिया। अब क्या बोल रहा है, लास्ट से शुरू करते हैं, लिखा है B who is twice old as C. तो मैंने सी को क्या मान लिया, एक्स मान लिया। अगर मैंने सी को एक्स माना है तो ऑब्वियसली बी क्या हो जाएगा, टू एक्स, क्योंकि B who is twice as old as C लिखा है, टू एक्स हो गया। A is two year older than B, A जो है वो क्या है, two year older than B है, तो two year older than B है तो क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस टू, इससे दो साल ज़्यादा बड़ा है तो लिख लिया। अब क्या करना है, बस कुछ भी नहीं, इन तीनों का सम क्या दिया है बच्चों, फोर्टी टू दिया है, तो तीनों का सम फोर्टी टू दिया है, तो फटाफट क्या कर लो, तीनों का सम कर लेते हैं। ये हो गया forty two, two x two x और एक्स मिलके five x plus two is equals to forty two, therefore five x is equals to forty two, two उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा minus two, therefore forty, five x, therefore x is equals to क्या हो जाएगा फोर्टी अपॉन फाइव, है ना, is equals to eight, is equals to क्या आ गया, एट आ गया। अब किसका पूछा है, बी का पूछा है ना, तो बी का क्या हो जाएगा, टू एक्स है, ठीक है, तो therefore two into eight is equals to कितना हो जाएगा, सिक्सटीन ईयर्स, क्या हो जाएगा, सिक्सटीन ईयर्स, है ना। ये हो गया आंसर। तो बच्चों को समझ में आ गया हो इस वीडियो से चार डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस, तो आप फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो और लाइक करना ना भूलना। Thank you.